आजकल ऐसे से लोग मिलते हैं ओले माराज बोले हाँ बोले मुझे न कनिया जी सपने में आयते मिलने बिचारी मीधा को बुड़ापा आ गया तो दुनिया के ताने सुनते हुए आजकल कल्युकी भक्ती इतनी माने अब कहूंगा तो लोग कहेंगे जादा बोलता है आजकल तो माताओं में भी अनमान जी आ जाते हैं आया न अब नवरात्रे शुरू हो गए और आज से जागरन भी शुरू हो गए और जिस घर में जागरन होगा कई-कई जिगे तो ऐसा होता है कि ऐसे जानों जैसे नवदुरुगाने की चोशट योग निरें कितनी रहें मानों सब्री देवी देवतान की घर में आ गया जागरन की एक बेट गायक ने गाई नहीं यह तो सेरो वाली माता जी आ गई एक गंटे तक नहीं जाती पिर वो माता निकलके मानों माता फिरी ब हनुमान जी कहीं सरीर में आ सकते हैं क्या है प्यारे मैं यह नहीं कहता कि मैं किसी की भक्ती का उपहस नहीं वड़ा रहा हूँ भीक है अगर कोई सच्चा भक्त होगा ना तो उसे केवल एक अनुभूती होगी अनुभूती बोलो रादे रादे नाधेरत दौन हाथ उठाके बोलो केवल एक अनुभूती होगी मैं आप सबसे इक बात कहना चाहूंगा आप बड़े भगवान के ठाकुर्जी के भक्त वनो लेकिन दिखावे की भक्ती मत करो बोलो रादे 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 आप समझ गई ना अभीमानी की भक्ती मत करो वक्ती नहीं है माला हाथ की बले छूट जाये लेकिन सांस की माला नहीं छूटनी जाये बंदवों नेमी सारण ने तीरत में सौनकादी कृषी स्री सूजी महराज के पास बैठे हैं सूजी महराज से कह रहे हैं कि प्रवू थोड़ा और विस्तार से बताईए कि सबसे पहले सरुपर्थम कल्यूग में भागवत के बक्ता कौन बन कर आए और भागवत के सुरूता कौन बन कर के आए सबसे पहले किस ने कथा को कहा किस ने सुना आपके मन में भी ये सवाल होगा कि माराज सबसे पहले कथा किस ने सुनी और किस ने सुनाई तोड़ा ध्यान दे न सूजी माराज कहते हैं कि सोनक रशियों जो ये स्रीमद भागवत कथा है ये स्वेम भगवान स्री नारायन के मुक्ष से निकली है नारायन भगवान ने चतर स्लोक की स्रीमद भागवत कथा कितने चतर स्लोकियान की चार स्लोकों की स्रीमद भागवत कथा नाराइन भगवान ने ब्रह्मा जी को बताई और ब्रह्मा जी ने बताई नारद जी को भागवत भगवान के मुख से निकली है और गंगा भगवान के चर्णों से निकली है और दोनों का काम क्या है बताईए पापियों को पाप से तारना इस कली काल में अगर पापी को कोई तारे तो एक भागवत और एक गंगा गंगा भगवान के चर्णों से निकली है भागवत भगवान के मुख से निकली है भागवत भगवान के मुख से निकली है ब्रह्मा जी ने वो भागवत नारजी को बताई और नारजी ने उस भागवत को उस चत्रसलो की भागवत को हमारे ठाकुर जी ने ब्रह्मा को बताया ब्रह्मा ने बताया नारजी को और नारजी ने उस स्रीमत भागवत कथा को जाकर के बताया है वेद व्यास जी महाराज को किसको बताया वेद व्यास जी महाराज को जो वेदों के रचेता है व्यास जी महाराज को बताया है जाकर के कथा प्रशंग में वर्णन आता है सौनक रिशी पुष्टें के पिरू थोड़ा विष्तार से बताईए कि ये भागवत धर्ती पर आई कहा से इतना तो हमने आपने बता दिया कि नारायन ने ब्रह्मा को बताई ब्रह्मा ने नारज जी को बताई नारज जी ने बता दि किसको ब्यास जी को और ब्यास जी ने इन चार सिलोकों के कितने सिलोक बनाए अठारे हजार कितने चार सिलोकों के कितने अठारा हजार और एक बात और आप थोड़ा ध्यान देना इस भागवत को ब्यास जी के कहा जाता है कि ब्यास जी ने लिखा उन्होंने चार स्लोकों के अठारे हजार स्लोक बनाए हैं लेकिन इसकी लेखनी जानते कुनों ने किया है गौरी नंदन गनेश जी माराज ने क्योंकि कल्यूग प्रारम हो रहा है इतना बक्त इतना समय व्यास जी पर नहीं है कि वो अठारे पुरानों को लिख सकें वो भागवत के ठारे है हजार स्लोकों एक साथ लिख सकें इसलिए उन्होंने गौरी नंदन गनेश जी माराज का आवान किया उनको बुलाया है और उनको बुला करके उनको बुलाया है और उनको बुला करके भागवत की लेखनी को लिखवाया है भागवत की लेखने को लिखवाया है सौनक रिशियों से सूजी महाराज कहते हैं कि यह सौनक रिशियों जब कल्यूग प्रारम हो रहा है तो नारजी ने देखा तीनों लोकों का भ्रमन करने धरती लोक पर आए और जब धरती लोग पर नारजी आये नारजी ने जब धरती लोग पर देखा तो हर प्रानी अपने दुख से दुखी है